ताजनगरी से इंद्रदेव रूठे हुए नजर आ रहे हैं। पवन देव की कृपा तो लगातार बनी हुई है। बारिश कम होने की वजह से ताजनगरी की जनता को उमस का सामना करना पड़ रहा है। मौसम विभाग ने 19 जुलाई को बारिश की उम्मीद जताई थी, लेकिन दिन सूखा ही निकल गया। मौसम विभाग ने अब 21 जुलाई को भारी बारिश की संभावना जताई है।
ताजनगरी में लगातार लोगों को उमस भरी गर्मी का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन इस बीच मौसम विभाग ने 21 जुलाई को भारी बारिश की उम्मीद जताई है। मौसम विभाग ने 19 जुलाई को भी तेज बारिश होने की उम्मीद जताई थी, लेकिन पूरा दिन सूखा निकल गया। अब मौसम विभाग का कहना है कि 20 जुलाई को अच्छी और 21 जुलाई को भारी बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने वैसे तो मंगलवार से यानी उन्नीस जुलाई को भी तेज बारिश की संभावना व्यक्त की थी, लेकिन अब बीस और इक्कीस जुलाई को अच्छी बारिश की उम्मीद जताई है। मौसम विभाग का कहना है कि बाईस जुलाई के बाद लगभग दो दिन तक भी बारिश के आसार हैं। वैसे अगर देखा जाए तो अभी तक ताजनगरी में बारिश सामान्य ही हुई है। कई जिले सूखे की चपेट में आ गए हैं। सी न्यूज के लिए विनोद जूनियर की रिपोर्ट।